नमस्कार, स्वागत है आप सबका हमारे खास कार्यक्रम Tarkash में। और आज हमारे खास मेहमान हैं BJP सांसद Shanta Kumar जी।
भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता, Himachal Pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री और वर्तमान में Kangra से सांसद Shanta Kumar का जन्म 12 सितंबर 1934 Himachal Pradesh के Kangra में हुआ था। 1977 में वह पहली बार Himachal Pradesh के गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री बने। 1986 से 1990 तक ये Himachal Pradesh में भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष रहे। फरवरी 1990 में पालमपुर निर्वाचित विधानसभा क्षेत्र से जीतकर पुनः मुख्यमंत्री बने। अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व में बनी एनडीए सरकार में मंत्री भी रहे।
Shanta Kumar जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
Shanta Kumar जी, आपने लंबा राजनीति का एक अनुभव है और मैं कहूँ कि करीब छः दशक की अब तक आपने राजनीति देखी है। देश में कई सरकारें आईं, आपकी पार्टी की सरकार केंद्र में है और पहली बार अपने बूते प्रचंड बहुमत के साथ है। किस तरह की उम्मीदें सरकार बनने से पहले थीं और आपके आकलन के लिहाज से इस वक्त देश में किस तरीके का एटमॉस्फेयर, माहौल आपको दिखता है एक साल के बाद?
देखिए, नई सरकार बनने पर एक वर्ष पूरा हो गया। इस एक वर्ष में सही दिशा में सही कदम हमारी सरकार ने उठा दिया है और मंजिल पर उठाया गया पहला कदम मंजिल तक पहुंचाता है। लेकिन इस देश का शासन प्रशासन, नीचे का सारा सिस्टम, विशेषकर जो डिलीवरी सिस्टम है, वो इतना अदक्ष है, इतना करप्ट है कि नीचे तक उन सब चीज़ों को पहुंचाने में बहुत अधिक समय और परिश्रम लगने वाला है। लेकिन शुरुआत हो गई है, लोगों को भरोसा भी है। लेकिन मुझे लगता है हमको उन सब चीज़ों को ज़मीन पर उतारने के लिए और बहुत अधिक परिश्रम करने की आवश्यकता है।
लेकिन विरोधी पार्टियां ये आरोप लगाती हैं कि कमोबेश आर्थिक नीतियां वही हैं, देश की जनता के लिहाज से या देश के लिहाज से Congress की जो नीतियां थीं उन्हीं को ये सरकार आगे बढ़ाते हुए दिखती है। कैसे आप कहेंगे कि पहले की सरकार और अब की सरकार में नीतियों को लेकर फर्क दिखता है?
नहीं, निश्चित रूप से अंतर है। देखिए, मेरा तो ये मानना रहा है और आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने प्रारंभ में कुछ अलग-अलग प्रदेशों के सांसदों को बुलाकर बात की थी, मैंने उसमें भी कहा था, मेरा ये मानना है कि ये जो एक आर्थिक चिंतन है, विकास होगा तो गरीबी दूर होगी, ये आर्थिक चिंतन विफल हो गया। देश में विकास हुआ, जीडीपी 9% तक पहुंचा, लेकिन गरीबी बढ़ गई। अभी सोशो इकोनॉमिक सर्वे के मुताबिक 60 करोड़ लोग देश में ऐसे हैं जो एक हज़ार रुपये महीने पर गुजारा करते हैं। एक हज़ार रुपये महीना वो कैसे जीते होंगे, ये एक चमत्कार है। तो मेरा यह मानना है पूरी आर्थिक चिंतन को शीर्षासन कराने की ज़रूरत है। योजनाएं नीचे से, गरीब से। और मैंने आदरणीय मोदी जी के सामने भी कहा था, मैं दोबारा मिलकर भी कहने वाला हूं ये सोशो इकोनॉमिक सर्वे की बात को लेकर कि स्वामी विवेकानंद के दरिद्र नारायण को याद करना पड़ेगा, महात्मा गांधी जी का अंत्योदय याद करना पड़ेगा। योजना नीचे से सबसे गरीब व्यक्ति से शुरू करनी पड़ेगी। हो क्या रहा है? सबका विकास, सबका विकास करने में ऊपर का व्यक्ति विकास का सबसे अधिक फायदा उठाता है, बीच वाले को थोड़ा मिलता है, नीचे योजनाएं बहुत कम पहुंचती हैं। इसलिए लेकिन हमारी सरकार की जो योजना है, नीचे वाले व्यक्ति के लिए अधिक योजनाएं हैं। जितनी योजनाएं आदरणीय मोदी जी ने शुरू की हैं, उनका संबंध नीचे के सबसे गरीब व्यक्ति के लिए ज़्यादा है। तो आर्थिक चिंतन बदला है, लेकिन मैं समझता हूं और अधिक बदलने की ज़रूरत है। इसमें अंत्योदय की भावना आनी चाहिए, इसमें स्वामी विवेकानंद के दरिद्र नारायण की भावना आनी चाहिए।
लेकिन चिंतन बदला है Shanta Kumar जी, लेकिन नीतियां जिस तरीके की कमोबेश हैं, मैं कहूं कि मल्टीनेशनल्स को बढ़ावा देती हूं या फिर गरीब को लेकर दरकिनार या फिर उनके अधिकारों को दरकिनार करती हुई दिखती हैं, और ऐसे आरोप लगते रहे हैं। हालिया अगर मैं एग्जाम्पल कहूं, कुछ ऐसी नीतियां हैं या लैंड बिल को लेकर तमाम विपक्षी पार्टियां इस तरह के आरोप लगाती हैं। कैसे आप कहेंगे कि आपकी पार्टी वाकई उनसे अलग है, या फिर कैसे समझाएंगे उस आम आदमी को कि आपने सत्ता में आने से पहले जो उनके लिए वादा किया था आप उसकी तरफ कदम बढ़ाते हुए दिखते हैं?
नहीं, मैं तो स्वयं कह रहा हूं कि हमने जो वायदे किए हैं उनको पूरा करने का काम अभी बाकी है। हम ठीक दिशा में बढ़े हैं। योजनाएं अधिकतर इस प्रकार की हैं जिनके द्वारा आम आदमी, गरीब आदमी जो सबसे नीचे है, उपेक्षित है, उसको ज़्यादा लाभ होगा। वो चाहे इंश्योरेंस की योजना है, चाहे जनधन की योजना है, चाहे कोई योजना है, लेकिन उनको और अधिक आगे बढ़ाने की आवश्यकता है। चिंतन में अंतर आया है, लेकिन मैं सहमत हूँ उस अंतर को और अधिक बढ़ाने की ज़रूरत है। हम नीचे गए हैं और अधिक नीचे जाने की ज़रूरत है। जैसे मैं कहता हूँ, गरीबी अमीरी रिलेटिव टर्म है, ये तो रहेगा, लेकिन जो भुखमरी की स्थिति में लोग रह रहे हैं, जो अति गरीबी की स्थिति में रह रहे हैं, अति गरीबी भुखमरी से लोगों को पाँच साल में ऊपर उठाया जा सकता है। कब हो सकता है? टारगेटेड योजना।
केवल भूखमरी वाले लोग, केवल अति गरीब, 10 करोड़ है, 20 करोड़ है, 25 करोड़ है, उनको चुनकर अलग से आइडेंटिफाई करके उनके लिए सारी योजनाएं जो हैं, सारी योजनाएं सबसे पहले सबसे गरीब आदमी का कम से कम जिंदगी जीने की बेसिक नेसेसिटी तो दे दें। आज हो क्या रहा है, सबका विकास हम कर रहे हैं तो होता क्या है, अमीर आदमी 10 कदम ऊपर जाता है, गरीब 2 कदम ऊपर जाता है, फर्क 8 कदम और बढ़ जाता है। इकोनॉमिक डिस्पैरिटी बढ़ रही है, गरीबी बढ़ रही है, असंतोष बढ़ रहा है, अपराध बढ़ रहा है, इसी के कारण नक्सलवाद बढ़ रहा है।
तो क्या आज की नीतियां आपको लगता है कि उस गैप को, उस अंतर को, उस गरीब और अमीर की खाई को पाटने में नाकाम है, उन्हें बदलने की ज़रूरत है?
पुरानी नीतियां तो बिल्कुल नाकाम रही। इस देश में, इस देश में अमीरी चमकती रही, गरीबी सिसकती रही, आर्थिक विकास होता रहा। यानी ये बड़ी अजीब विरोधाभास इस देश का है। संपत्ति बढ़ी, वैभव बढ़ा, करोड़पतियों की संख्या बढ़ी। आज अमेरिका के बाद सबसे ज़्यादा करोड़पति भारत में है और यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट में कहा है दुनिया में सबसे ज़्यादा भूखे लोग भारत में रहते हैं। कुपोषण से मरने वाले बच्चों की संख्या सबसे ज़्यादा भारत में है। इससे ज़्यादा शर्म की बात क्या हो सकती? काहे का आर्थिक विकास? आर्थिक विकास की कसौटी ये नहीं है कि कितने करोड़पति इस देश में बन गए। आर्थिक विकास की कसौटी यह है कि भूखमरी की हालत में तो कोई नहीं है, अति गरीबी की हालत में तो कोई नहीं है। किसान खुदकुशी कर रहा है और हम कह रहे हैं विकास हो रहा है। मैं इस विकास को विकास नहीं मानता जिसमें केवल अमीरों का विकास होता है, गरीब पिछड़ जाता है। ये अंततोगत्वा विकास नहीं, विनाश साबित होगा। हम ठीक कदम पर चल रहे हैं, लेकिन थोड़ी नीतियों में और परिवर्तन की आवश्यकता है। मैंने ये बात पहले भी अपनी पार्टी में कही है, आगे भी अपनी पार्टी में बात कहूँगा।
तो क्या आज के दौर में Shanta Kumar जी राजनीति और जो शासक वर्ग है, जो सत्ताधारी दल है, उसके लिए, उसके एजेंडे में आपको लगता है वाकई गरीब कहीं पर है, या फिर उसके लिए विकास के पैमाने, आंकड़े, विदेशी कंपनियों की रेटिंग वो ज़्यादा मायने रखती है?
नहीं, देखिए, हमें तो अपने देश की ज़मीन की सच्चाइयों को सामने रखकर आर्थिक नियोजन करना चाहिए। भारत भारत है, हम किसी दूसरे देश की अंधी नकल तो नहीं कर सकते। यही हमारी गलती हुई। हमने यहाँ पर सरकारीकरण, समाजवाद के नाम पर 20-25 वर्ष तो सोशलिज्म के नाम पर हमने बर्बाद किए। अपने देश की जो परिस्थिति, तो देखिए मैं कहता हूँ कि क्या कमाल का व्यक्ति था सवा सौ साल पहले। एक सन्यासी कह रहा है देवी देवताओं भूल जाओ, गांव का गरीब आदमी तुम्हारा देवता है, उसकी सेवा भगवान की सबसे बड़ी पूजा है। विवेकानंद ने कहा। और अगर उनकी बात मानी होती तो आज अति गरीबी ना होती, भूखमरी ना होती। हम कहाँ गरीबों के लिए कुछ कर रहे हैं?
आज़ादी के इतने साल के बाद दुनिया में सबसे ज़्यादा भूखे लोग मेरे भारत में, हम कह रहे हैं दुनिया में सबसे तेज़ी से बढ़ती आर्थिक व्यवस्था हमारी है। अपने आप को धोखे में रखने की बात है। देखिए, केवल विकास काफ़ी नहीं, सामाजिक न्याय होना चाहिए। हमारे देश में विकास हुआ, सामाजिक न्याय नहीं हुआ। अमीर अमीर होते गए, गरीब गरीब होते।
लेकिन Shanta Kumar जी, जिस तरीके का हाल मैं कहूँ देश के जो रीढ़ है वो कृषि क्षेत्र माना जाता था, आज के दौर में और आपकी सरकार आने के बाद हमने कुछ मंत्रियों के या फिर नेताओं के बयान सुने, उन्होंने कहा कि खेती अब उपजाऊ नहीं रही, अब खेती की जगह कुछ और करने की ज़रूरत है। किसानों को लोग सलाह देने लगे। लैंड बिल को लेकर जब बहस चली तो एक अलग तरह की राजनीति दिखी। क्या है ये, किस तरीके की राजनीति है और किस तरह की राजनीति के जरिए हम देश के आम आदमी को या उन किसानों को या आम जनता को आगे बढ़ाने की प्रयास कर रहे हैं?
देखिए, इस देश में सबसे बड़ी गलती ये हुई कि हमने खेती को बिल्कुल उपेक्षित कर दिया। चाइना ने खेती को प्राथमिकता दी तो जो चीन कृषि में हमसे बहुत पीछे था, हमसे आगे बढ़ गया। भारत कृषि प्रधान देश है और इसलिए ये उपेक्षा हुई। हमको आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने कमेटी बनाई थी मेरी अध्यक्षता में, हमने अपनी रिपोर्ट दी, उसमें मैंने मैं बात कही है। तो किसानों की व्यवस्था सोचनी पड़ेगी, अन्यथा गरीबी दूर नहीं होगी। गांव में किसान रहता है, अगर हमने कृषि पर ध्यान दिया होता, कृषि की उपज बड़ी होती, किसान की मदद की होती, किसान कृषि पर अधिक हमने निवेश किया होता, अगर कृषि उन्नत होती, गांव आबाद होते, गरीबी अपने आप दूर होती। तो मैं ये भी समझता हूँ कि कृषि की उपेक्षा बहुत महंगी पड़ी भारत को। कृषि को सर्वोच्च प्राथमिकता देने की आवश्यकता है।
क्योंकि मैंने आपकी रिपोर्ट को भी पढ़ा और सत्ता में आने से पहले BJP ने देश की जनता से वादा किया Shanta Kumar जी कि किसानों से ख़ास तौर पर कि उनका जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है, एमएसपी की जो बात है, वो उनकी लागत और उसमें कुछ 50% प्रॉफिट जोड़कर एक फार्मूला आपकी पार्टी ने रखा था। लेकिन सत्ता में आने के बाद और एक साल के बाद वो फार्मूला अब तक अमल में नहीं आया।
मैं ये समझता हूँ कि हमने जो वायदा किया है उसे हमें पूरा करना चाहिए और हमने एक बहुत अच्छा तरीका अपनी रिपोर्ट में कहा है, फर्टिलाइज़र सब्सिडी सत्तर हज़ार करोड़ रुपया, किसान को कोई फ़ायदा नहीं होता, इसका मैक्सिमम फ़ायदा बड़ी-बड़ी कंपनियों को होता है। तो हमने कहा और हमसे अधिकतर लोग सहमत थे कि ये सत्तर हज़ार करोड़ रुपया आप डायरेक्ट इनपुट सब्सिडी फार्मर को दे दीजिए, लगभग दस हज़ार रुपये साल का हर फार्मर के खाते में जमा करा दीजिए, डायरेक्ट इनकम सपोर्ट। फिर हमने और इस पर क्या सुझाव दिए थे, जो आप कह रहे हैं कि जब हमने वायदा किया है एक सीमा तक हमें उसे पूरा करना चाहिए, अगर एग्जैक्टली वो ना हो तो किसी और तरीके से, लेकिन किसान की मदद किए बिना देश अपने पैरों पर खड़ा नहीं होगा। उस दिशा में बहुत कुछ करने की आवश्यकता है।
Shanta Kumar जी, यहाँ पर रुकूंगा एक छोटे से ब्रेक के लिए, लेकिन ब्रेक के बाद ये खास बातचीत चलती रहेगी, बने रहिएगा हमारे साथ।
ब्रेक के बाद आपका फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Tarkash और आज हमारे मेहमान हैं BJP सांसद Shanta Kumar जी। Shanta Kumar जी, अब मैं बात करता हूं एक ऐसे रोग की जो इस देश का मैं कहूं कि नासूर है, वो है करप्शन, भ्रष्टाचार। आपकी पार्टी भी सत्ता में आने से पहले तक एक अलग तरह के, मैं कहूँ, चाल चरित्र चेहरे की बात होती थी और आपने BJP में एक लंबा वक्त गुजारा है, उसकी बुनियाद जब पड़ी तब से लेकर अब तक आप उसमें हैं। आपको लगता है कि इस दिशा में कमोबेश सभी पार्टियां अब एक ही तरह की दिखने लगी हैं, क्यों ऐसा है?
सभी पार्टियां एक जैसी नहीं है। देखिए, जहाँ तक भारतीय जनता पार्टी का संबंध है, बवंजा तरवंजा से मैं पार्टी से जुड़ा हूँ और हमारा जब प्रारंभ हुआ था तो विवेकानंद के अंत उनकी सारी बातें हम किया करते थे। वैल्यू बेस्ड पॉलिटिक्स, पंचनिष्ठा हमारी सबसे बड़ी बात थी, उसी पर हम जोर देते रहते थे। आज भी उस पर हमारा जोर है और इस बार तो हमारी सरकार केवल भ्रष्टाचार के सवाल पर आई है। आज भी हम बाकी पार्टियों से इस मामले पर बहुत बेहतर हैं और मैं समझता हूँ इस देश में भ्रष्टाचार को समाप्त करने का सबसे अधिक क्षमता यदि है तो भारतीय जनता पार्टी। मुझे इस बात की चिंता है कि इसमें किसी प्रकार की कमी नहीं होनी चाहिए। आदरणीय अटल बिहारी वाजपेयी जी जीरो टॉलरेंस की बात, zero tolerance mean zero tolerance. भ्रष्टाचार यहाँ है तो भी है, यहाँ है तो भी है। दूसरे के घर में भ्रष्टाचार लगे, अपने घर में सदाचार लगे, तो ये ये नहीं है। देखिए, मैं समझता हूँ कि ये सबसे बड़ा प्रश्न है और उसमें सबसे बड़ी कठिनाई क्या है कि लोकतंत्र के प्रति और नेताओं के प्रति लोगों का सम्मान धीरे धीरे कम हो रहा है। मैं तो कई बार कहता हूँ कि नेता शब्द सम्मानजनक नहीं रहा। गली मोहल्ले में चाय की दुकान पर बैठकर नेताओं के बारे में लोग क्या कहते हैं ये सुनकर शर्म आती है हमको। अभी अभी चर्चा का विषय बना के सब्सिडी करोड़ों रुपए एमपी खाते हैं, तो मुझे मेरे मित्रों ने कहा कि रेस्टोरेंट में बैठ करके नौजवान लड़के जब अपना बिल देते हैं तो गालियां देते हैं, हमें चाय का कप इतने में, और गाली देकर कहते हैं वो इतने में चाय पीते हैं। हमारा कोई सम्मान देश में बहुत कम सम्मान बचा है। कारण क्या है कि लोगों को लग रहा है कि जहाँ जहाँ ये लोग हैं वहाँ साफ सुथरा निज़ाम नहीं होता। सबसे बड़ी चुनौती आज ये है कि सार्वजनिक जीवन को साफ सुथरा किया जाए और हमारी पार्टी इसके लिए कमिटेड है, निश्चित रूप से कमिटेड है। उसकी चिंता भी करते हैं, हमारी पार्टी में इस पर चिंता भी होती है, चर्चा भी होती है। मुझे पूरा भरोसा है कि हमारी पार्टी ने जो वायदा किया है भ्रष्टाचार मुक्त भारत बनाने का, हम उस वायदे को निश्चित रूप से पूरा करेंगे।
लेकिन Shanta Kumar जी, आप ही की पार्टी के अगर मैं पिछले दौर में लौटूं किसी भी शख्स पर या किसी मंत्री पर, किसी भी नेता पर अगर कोई करप्शन के आरोप लगते थे तो मुझे याद है वो लोग शहर रिज़ाइन करते थे और जब तक वो पाक साफ होकर लौटते नहीं थे तब तक उस पद पर नहीं रहते थे। आज के दौर में आपने देखा, मध्य प्रदेश की बात हो, महाराष्ट्र की बात हो, राजस्थान की बात हो या फिर केंद्रीय मंत्रियों पर बात हो, आरोप लगे और पार्टी उनको जस्टिफाई भी करती नजर आती है। क्या आपको लगता है कि ये बदलता हुआ स्टैंड, ये बदलता हुआ रुख थोड़ा सा पीड़ा देता है? लगता नहीं कि क्या ये BJP वही है जो पुरानी वाली थी?
चिंता का विषय अवश्य है। मेरे सामने तीन दृश्य हैं। दीनदयाल उपाध्याय पूछा, आपके जनसंघ में भ्रष्टाचार है तो क्या कहते? मेरे जनसंघ में भ्रष्टाचार सवाल पैदा नहीं होता। मान लीजिए अगर आ जाए तो, तो उपाध्याय जी ने कहा पार्टी को भंग कर देंगे, नई पार्टी बनाएंगे। दूसरा दृश्य, नई नई पार्टी, अटल बिहारी वाजपेयी जी यूं हाथ करके कहते थे, है कोई माई का लाल जो मेरे किसी नेता पर उंगली उठाए। एक तीसरा दृश्य, अभी इस चुनाव से पहले पालमपुर जहां मैं रहता हूं, वहां पार्टियों का कार्यक्रम था हमारे कार्यकर्ताओं का। हमारे अध्यक्ष राजा जी आए और उन्होंने अपने भाषण में कहा कि भी दूध के धुले तो हम भी नहीं रहे, लेकिन बाकियों से हम अच्छे हैं। दूसरे दिन कार्यकर्ता में मेरा भाषण था, मैंने कहा कार्यकर्ता मित्रों, तीन दृश्य मेरे सामने हैं, मेरी एक ही निवेदन है, इससे नीचे हम ना जाएं। ये तीन दृश्य हैं, अवमूल्यन हुआ है हमारा, लेकिन इससे आगे हमको नहीं जाना चाहिए। तो मैं आपको सच कहूं, हमारी पार्टी में इसकी चिंता है, बहुत अधिक चिंता है, अधिकतर सब लोगों के अंदर, कि देश के लोगों को हमसे बड़ी आशाएं, ये साफ सुथरा शासन प्रशासन देंगे। और देखिए, जब तक ईमानदारी की राजनीति नहीं आएगी, गरीबी भूखमरी नहीं दूर होगी, बढ़ती चली जाएगी, बढ़ती चली जाएगी तो असंतोष बढ़ेगा। ईमानदारी की राजनीति के बिना गरीबी दूर नहीं होगी। तो हमारी पार्टी में चिंतन है, चिंता अवश्य है। जैसे मैंने कहा कि अवमूल्यन तो हुआ है, अवमूल्यन हुआ है, और इस अवमूल्यन को आगे नहीं बढ़ने देना चाहिए।
अवमूल्यन हुआ आप मानते हैं, और क्या ऐसा लगता है कि इस
ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी हमारी पार्टी पर। और मैं आपको बताऊं, हमारी पार्टी के सब नेता चिंतित हैं। मुझे भरोसा है कि हम इस अवमूल्यन को रोकेंगे और हम पार्टी विद ए डिफरेंस आज भी हैं, लेकिन डिफरेंस थोड़ा थोड़ा कम हो रहा है। हम पार्टी विद ए डिफरेंस बनेंगे, मुझे पूरा भरोसा है।
Shanta Kumar जी, लोकतांत्रिक देश, लोकतांत्रिक प्रक्रिया की रक्षा के लिए राजनीतिक दल, और ऐसा लगता है कि इंटरनल डेमोक्रेसी जो होती है, आंतरिक लोकतंत्र पार्टियों के अंदर, वो धीरे धीरे खत्म हुआ है या बहुत ज़्यादा कम हुआ है। वजह क्या इसके पीछे?
देखिए, बात यह है कि धीरे धीरे वोट की राजनीति, सत्ता की राजनीति, सेवा की, देशभक्ति की राजनीति तो गौण होने लगी, और अगर सत्ता की राजनीति होगी, कुर्सी की राजनीति होगी, तब तो फिर कोई इधर उधर की बात करने वाला ना हो। और वैसे तो मैं समझता हूँ कि इस देश को ये जो पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, ये बिल्कुल सूट नहीं करता।
ऐसा क्यों?
मैं सतहत्तर में मुख्यमंत्री बना और उन दिनों जनता पार्टी का क्या हाल है आपको पता है। मुझे याद है कि इधर मैं मुख्यमंत्री था, प्रकाश सिंह बादल वहाँ थे। तो प्रकाश सिंह बादल ने एक बार कहा था, उनको कहा काम नहीं होते, उन्होंने कहा जी कहाँ काम करना, एक हाथ से कुर्सी पकड़नी पड़ती है, दूसरे हाथ से पगड़ी संभालनी पड़ती है, काम किस हाथ से हम करें। तो इस व्यवस्था के अंदर अस्थिरता है, इनहेरेंट करप्शन है। भारत जैसे देश को अध्यक्षीय प्रणाली, not exactly American, Bharat की परिस्थितियों के मुताबिक संशोधित अध्यक्षीय प्रणाली चाहिए, तब हम सारी चीज़ों को ठीक, उसमें एक स्थिरता है, निश्चितता है। अब देखिए, अध्यक्षीय प्रणाली में एक छोटी सी बात है कि जो लोग चुने जाते हैं उनमें से कोई मंत्री नहीं बनता, मंत्री कहीं से भी किसी को लिया जा सकता है। मैं आपको बताऊं, आज इस चुनाव में अगर कह दो कि जो एमपी चुने जाएंगे उनमें से मंत्री नहीं बनेंगे तो टिकट लेने वाला कोई नहीं होगा, सब भाग जाएंगे। अगर मंत्री नहीं बना तो करना क्या है हमने? लेजिस्लेट करने के लिए तो कोई आते नहीं। लोकतंत्र तो चुनाव तंत्र बन गया, हर वर्ष चुनाव, हर वर्ष चुनाव। जिस देश में साठ करोड़ लोग मर रहे हैं, एक हजार रुपये महीना पर मरते हैं, उस देश के अंदर हम करोड़ों अरबों रुपये हर साल चुनाव पर खर्च कर रहे हैं। एक छोटी सी बात नहीं हो सकती, सब पार्टी इकट्ठे हों, संविधान में संशोधन करें, सारे चुनाव पाँच साल में एक बार। और अटल जी के समय मैं और भैरव सिंह शेखावत जी अटल जी के बाद दो तीन बार गए, हमने कहा इस झंझट को ख़त्म करिए। अटल जी ने कोशिश की थी, Congress से बात भी की थी, बात आगे नहीं बढ़ी कि भी संशोधन करो।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को ये सुझाव आपने दिया है, ये देने का इरादा है?
मैं निश्चित रूप से दूंगा, मैं सोच रहा हूं दो तीन सुझाव पहले दिए, मैं निश्चित रूप में अपनी पार्टी में सुझाव दूंगा कि हमें ये देखा। एक और बात कहूं मैं, मेरे जैसे व्यक्ति को बड़ी पीड़ा होती है, हम चुनाव लड़ते हैं। अब इस देश का लोकतंत्र काले धन से और झूठ से शुरू होता है। पूरा चुनाव काले धन से लड़ा जाता है, कोई कुछ भी कहे। इतना पैसा जो चुनाव पर खर्चा था सब पार्टियां कहां से लाती हैं? तो चुनाव लड़ा जाता है काले धन से। और दूसरा काम, चुना जाने पर क्या कहता है प्रतिनिधि, सबसे पहला काम झूठ बोलता है चुनाव आयोग के सामने जाकर, मैंने इतना खर्च किया। तो जो लोकतंत्र काले धन से शुरू होता है, झूठ से शुरू होता है, वो लोकतंत्र से भेद नहीं हो सकता। इसलिए चुनाव नियमों में, कानून में आमूल चूक परिवर्तन होना चाहिए। न काले धन का योगदान हो, न झूठ हमको कहना पड़े। दुनिया में देश हैं, वहाँ चुनाव पर कोई खर्च नहीं होता, किसी को झूठ नहीं कहना पड़ता। अब काले धन के खिलाफ हम जितनी मुहिम करें, जब तक ये चुनाव की प्रणाली रहेगी काला धन खत्म नहीं होगा। कैसे खत्म करेंगे? अगर राजनीतिक दलों को चुनाव लड़ने के लिए काला धन चाहिए तो काला धन खत्म कैसे होगा? हो नहीं सकता।
Shanta Kumar जी, आप कई बार आपने बयान दिए हों या फिर बड़े मसलों को लेकर अपनी राय रखी हो, कई बार उनसे विवाद भी खड़े हुए और आप कभी उनसे संकोच नहीं करते, नहीं डरते रहे हैं। आपने हाल में चाहे वो पार्टी अध्यक्ष को पत्र लिखा हो या फिर व्यवस्था परिवर्तन के लिए कुछ सुझाव दिए हों, कभी आपको डर नहीं लगता कि इस इस तरह के काम के या इस तरह की सलाह से आपके विरोधी आपको निशाना बनाते हुए पार्टी से दरकिनार कर सकते हैं या आप पर हमले कर सकते हैं?
बचपन में मेरी माँ ने मुझे गीता पढ़ाई थी और इसलिए मुझे किसी से डर नहीं लगता। मुझे मृत्यु से भी कोई डर नहीं, क्योंकि वो आनी है, हर एक को आई, भगवान राम और कृष्ण को भी मृत्यु आई। तो जब मृत्यु से मुझे डर नहीं लगता तो इस किस्म की किसी बात से मुझे डर नहीं लगता। और देखिए, मैं समझता हूँ मनुष्य की सबसे पहली जवाबदारी अपनी आत्मा के सामने है। मुझे जब जो ठीक लगा है मैंने कहा है, भुगता है, कीमत चुकाई है, लेकिन जो कीमत चुकाई है उसके लिए मुझे गर्व है।
क्योंकि आज के दौर में कहते हैं कि राजनीतिक दलों में सिर्फ यसमैन होते हैं, कड़वा सच बोलने वाले लोगों की मैं कहूँ कि आदर नहीं है या फिर उनकी जगह बहुत कम है।
ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। देखिए, मुझे तो बहुत दिनों कुछ लोगों ने पूछा, कहा तो मुझे कोई उर्दू का शेर याद आ गया। मैंने कहा, असूलों पे जब आँच आए तो टकराना ज़रूरी है, असूलों पे जब आँच आए तो टकराना ज़रूरी है, अगर ज़िंदा हो तो ज़िंदा हो के दिखलाना ज़रूरी है। बात यह है कि जीवन, यानी जब जीवन ही कभी जा सकता है तो लकड़ी की कुर्सी के लिए मरते रहे, <laughs> किसी पद के लिए मरते रहे, मैंने कभी परवाह नहीं की। और ज़िंदगी में ऐसे कई अवसर आए हैं कि मैंने सत्ता को छोड़ा है, सत्य को नहीं छोड़ा। और मुझे इस बात का भी मान है, इस गौरव है मुझे इस बात का, प्रभु की कृपा है।
Shanta Kumar जी, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए और राज्यसभा टीवी से बातचीत करने के लिए।
और धन्यवाद, धन्यवाद।
तो Tarkash के आज के इस खास कार्यक्रम में बस इतना ही। आप बने रहिए राज्यसभा टीवी के साथ।